Hi students, welcome in the online classes of DAV School. As you know, in the class 7th G Science, we are on chapter 2nd. In the previous lecture, we, co we covered our keywords. Keywords हमने पूरे कवर कर लिए थे। Today we are on part A B C. Seventh वाले बच्चों से मेरी एक रिक्वेस्ट ये है कि कुछ बच्चों के नंबर्स जो हैं फ़ोन पे वो मेरे पास फीड नहीं है। मैंने मैसेज भी डाला था, जिन्होंने डाल दिए हैं अपना नेम फादर नेम लिखकर वो दोबारा ना डालें प्लीज़, और जिन्होंने नहीं डाले हैं वो डाल दें ताकि मैं आपका नंबर सेव कर सकूं। Okay, now we start our today's topic, part A B C. In the part A we have filling the blanks. Filling the blanks में देखिए क्या है। The digestion of food in human start in mouth. First filling the blanks में क्या आएगा? माउथ। डाइजेशन कहाँ से शुरू होता है? माउथ से। And is completed in the small intestine. और कहाँ कंप्लीट होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत में। Dash present in stomach, stomach kills bacteria. Hydrochloric acid जो है वो स्टमक यानी पेट में प्रेजेंट होता है बैक्टीरिया को किल्स यानी मारने के लिए। The largest gland in the human body is liver. जो सबसे बड़ा ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी का वो क्या है? लीवर है। Partially digested food that is chewed again by the grass eating animals is called cud. जो कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो क्या करते हैं, पार्शली जल्दी जल्दी से उसको चबाकर डाइजेस्टेड, पार्शली डाइजेस्टेड बोलेंगे उसको, पेट के अंदर ले जाते हैं और फिर उसको वापस लाकर चबाते रहते हैं, तो उसको उस मटेरियल को क्या बोला जाता है? Cud. The amoeba uses pseudopodia for the locomotion and capturing its food. अपना भोजन को पकड़ने के लिए, पता लगाने के लिए अमीबा जो है पुस्डोपोडिया का यूज करता है। फॉल्स फीट भी बोला जाता है इनको। Next part B, we have match the following. Gall bladder, gall bladder में क्या होता है? Bile juices. Okay, first one है। प्रोटीन, प्रोटीन हमारा एमिनो एसिड से मैच करेगा। Intestinal wall absorption, intestinal wall क्या है? एब्जॉर्प्शन से। र्यूमन, र्यूमन क्या होता है? काउ। पुस्डोपोडिया फॉल्स फीट, अभी बताया था पुस्डोपोडिया क्या होते हैं? हमारे फॉल्स फीट होते हैं अमीबा के। Next we have part C.
In the part C, tick the correct option. We have organism that can synthesize their own food are called. वो ऑर्गेनिज्म जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उनको क्या कहा जाता है? Our answer is autotrophs. क्या कहेंगे? ऑटोट्रॉप्स। काउ इज एन, गाय जो है वो क्या है? हेट्रोट्रॉप। हेट्रोट्रॉप क्योंकि वो प्लांट्स को खाती है तो वो क्या है? What heterotrophs है। Animals that eat both plant material and animals, जो प्लांट मटेरियल को और एनिमल्स दोनों को खाते हैं, आर कॉल्ड, उनको क्या कहा जाता है? Omnivores. B is our answer, omnivores. ये हमने सिक्स क्लास में भी पढ़ा था, सेवन्थ के लेसन में भी पढ़ा है कि जो एनिमल्स हैं वो दोनों प्लांट्स और एनिमल्स को दोनों को अगर खाएँ तो वो ओमनीवोर्स यानी कि सर्वाहारी कहलाते हैं। Which one of these is a not part of alimentary canal? इनमें से एलिमेंट्री कैनल का, कैनाल का कौन सा जो है अंग नहीं है, पार्ट उसका नहीं है? तो answer is liver. Liver alimentary canal का पार्ट नहीं होता। Bile juice is released by, bile juice कहाँ से रिलीज्ड होते हैं? इसका आंसर भी लीवर ही है, लीवर से ही रिलीज्ड होते हैं। आज आप पार्ट ए बी सी ही करेंगे हम, और ज़्यादा नहीं करेंगे, वीडियो लंबे हो जाते हैं। कुछ पेरेंट्स का मेरे पास कॉल आई है कि, अ, छः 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 सब्जेक्ट हैं और थोड़ा सा काम थोड़ा कम करवाया जाए, इसलिए थोड़ा हल्का थोड़ा थोड़ा काम करवाया जा रहा है। आप करते रहें, इसको लर्न करें, बुक में आपके फिलअप्स करें। Okay, thank you so much.